कृशंगन स्थाना इलाके में मकान गिरने से एक बच्ची की वी मुर्थ्युग घायळों का अस्पताल में इलाज जारी कृशंगन स्थाना शेत्र के गणेशगण पहाड़ी पर मकान की दिवार गिरने से 23 साल की बच्ची और उसका पिता मलबे के नीचे डब गया जहां शित्रवास्यों ने कृशन गंस्थाना पुलिस को सूचना दी जहां पुलिस मौके पर पाउंची और बच्ची और उसके पिता को अजमेर के जेलन अस्पताल रैफर किया गया वहीं डॉक्टरों ने तीन साल की बच्ची को म्रदगोशित कर दिया जहां बच्ची के श्रव को अस्पताल की मोर्चरी में पोस्ट मार्टम के लिए भिजवाया गया वहीं उसके पिता का अस्पताल में इलाइब जारी है और कृशन गंस्थाना पुलिस इस पूरे मामले की तफ्तीश में जूटी है एक इनकार्णों की चलते घर की दिवार गिरी है आज सुबह गनेश गर्ड़ से जरी टेलपोन इतला मिली थी कि गनेश गर्ड़ पहाड़ी पे एक मकान की दिवार गिर गई है जिसमें एक बच्ची दब गई हुए वह दबनेश उसकी मर्ति हो गई हुए बच्ची के पिता के चोटे आई है इतला मिलने पर गटनाइस तल पर पहुँचे गटनाइस तल का मुएना किया एवं महां से ग्यात हुआ कि मर्त का बच्ची को अस्पतार ले जाया गया है इतला पर अस्पतार आये है बच्ची का नाम गर्ड़ों ने निव्या बताया जिसके उमर तीन साल है पहाड़ी पे कमरा बनावा था जिसके दिवार कच्छी थी एबंव वो पिछे से मिटी का प्रेसर होने से दिवार गिर गई और बच्ची की मरते हो गई है अभी पोस्ट मार्टम करवा रहे हैं और जांस की जाएगी कि किस करण से मकान गिरा है क्या हुआ है और किते लोग गाया ने जो इंवरू